ये जब इंडी अलायंस बन रहा था Modi जी के सामने एक विकल्प प्रस्तुत करने के लिए, तब हमने और आपने जो प्रोग्राम किए थे उसमें आपने बार-बार कहा कि ये तो सिरे चढ़ने वाली चीज है ही नहीं, और जब सीट शेयरिंग का प्रश्न आएगा तो इनके आपस में सिर फूटते हुए दिखाई देंगे, और एग्जैक्टली वही हो रहा है। ममता बनर्जी ने कह दिया कि Congress को दो सीटों पे लड़ना हो पश्चिम बंगाल में तो लड़ ले, तीसरी सीट तो मैं दूँगी नहीं। और आज तो उन्होंने कह दिया कि हम अकेले चुनाव मैदान में जा रहे हैं, हमें तो राहुल गांधी की इस यात्रा के बारे में जानकारी तक नहीं दी गई, हमें इसका निमंत्रण पत्र नहीं दिया गया, तो कैसा गठबंधन। इसी तरीके से आज भगवंत मान का बयान आ गया कि पंजाब में तो हम तेरह की तेरह सीटों पर लड़ेंगे। अरविंद kejriwal पिछले दिनों बुके लेकर के मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर गए थे, जहां राजीव राहुल गांधी भी विराजमान थे। तब मीडिया में बड़ा चला कि हो गया हो गया हो गया Congress और आम आदमी पार्टी के बीच में, लेकिन सुनते हैं दिल्ली में भी नहीं हो रहा है। हरियाणा, गोवा और गुजरात में कुछ सीटें मांग रहे थे, Congress वहां भी देने को तैयार नहीं है। उधर नीतीश बाबू काल फुलाए बैठे हैं, वो तो अब प्रधानमंत्री की प्रशंसा करने लगे हैं कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने के बाद से। तो ये हो क्या रहा है? अभी Lok Sabha चुनाव डेढ़ दो महीने बाद घोषित होंगे, उससे पहले ही सब रायता बिखरता हुआ दिखाई दे रहा है।
ओंकार जी, जो मैंने भविष्यवाणियां की थी आपके चैनल पे और अपने वीडियोस मैंने डाले थे, मेरे को ये बता दीजिए उसमें से एक भी चीज क्या गलत निकली? सारी की सारी जो रूपरेखा हमने लिखी थी कि वैसे का वैसा ही ये, जिसे कहते हैं ना कि विपक्ष का नाट्य रूपांतरण वैसे का वैसा हुआ है, एक लाइन भी दाएं बाएं नहीं हुई। जहां तक बात है kejriwal साहब मल्लिकार्जुन खड़गे से गए, बुके लेने गए, जो लोग kejriwal को नहीं जानते वही लिख सकते हैं कि समझौता हो गया। kejriwal साहब पहले दिन से किसी के साथ काम नहीं कर सकते, ये उनकी फितरत में ही नहीं है, ये मैं 20 बार बोल चुका, लेकिन लोगों को शायद kejriwal साहब को समझने में टाइम लगा। ममता बनर्जी को अगर अपनी राजनीति बचानी है तो उसको बंगाल से Congress और लेफ्ट को बाहर ही रखना होगा। अगर ममता बनर्जी ने Congress के साथ सीट शेयरिंग करी या लेफ्ट के साथ सीट शेयरिंग करी in the name of INDI alliance, ये उनके लिए सुसाइडल होगा। जनता कहेगी जब हमें वोट दूसरे को ही देना है तो फिर आधे इसको क्यों, पूरा ही दे देते हैं Congress को। तो कहने का मतलब ये है कि ममता बनर्जी को Congress में अगर रहना होता तो तृणमूल Congress नहीं बनती।
उनका आधार ही Congress को लात मार के बाहर आना है। वो वापस कैसे चली जाएँगी वहाँ पे? थूक के चाटने का काम कौन करेगा? ममता बनर्जी तो करेंगी नहीं। Congress से ज़्यादा अच्छी तरह वो बंगाल को समझती। उसके बाद आप तमिलनाडु चले जाइए, डीएमके नहीं देने वाला सीट। पंजाब की तो स्थिति यह है कि बड़ी मुश्किल से एक राज्य आया है आम आदमी के पास Congress को धक्का मार के, अब वो वापस Congress को कहेंगे आ जाओ सीट शेयरिंग करते हैं और तुम यहाँ पे आके दोबारा अपना बेस बनाना शुरू करो। अरे भाई, बड़ी मुश्किल से तो Congress को ढूंढ के पकड़ के लाए, किसी तरह से किसान आंदोलन में किसानों को भड़का के अपनी ज़मीन तैयार करी है। बड़ी मुश्किल से अभी दो साल नहीं हुए और अब आप कह रहे हो कि हम अपनी कबर खुद खोदेंगे। मुझे तो नहीं लगता कि ना भगवंत मान इतने मूर्ख हैं, ना kejriwal साहब। तो आप समझ कैसे सकते हैं कि Congress को वो आने देंगे? तो कहने का मतलब ये है सर कि मुझे तो इस पूरे गठबंधन का कोई लॉजिक इसलिए नहीं समझ में आ रहा था पहले दिन से कि यार तुम एक दूसरे को पसंद तक तो करते नहीं, पूरी ज़िंदगी एक दूसरे को कोसा, इतनी नफरत है एक दूसरे से कि आप एक पार्टी में रह के काम नहीं कर सके, सब Congress में इसी तो दाएँ बाएँ निकले। तो कहने का मतलब यह है सर कि इस पूरी परिस्थिति में एकजुटता का कोई औचित्य ना था, ना है, ना होगा। ये सिर्फ़ एक तमाशा ये सोच के था कि कौन अपना कदम पीछे हटाता है। किसी ने नहीं हटाया। राहुल गांधी अपनी यात्रा पे हैं, ममता बनर्जी हट नहीं रही, नीतीश भाई हट नहीं रहे, डीएमके और आम आदमी पार्टी हट नहीं रहे। तो फिर जब कोई कदम पीछे हटा नहीं रहा, तो कदम जब सभी बढ़ा रहे हैं तो जगह है कहाँ? पहली बात। दूसरी बात, उनको ये बात समझ में आ गई कि देखिए हम लोग ऊपर ऊपर कुछ भी कर ले, कैडर हमारे साथ नहीं है। और जिस तरह से Modi जी ने इनको उलझा रखा है एक के बाद एक, अब इनके कैडर की स्थिति आप ये समझिए सर, 150 एमपीज को संसद से निष्कासित किया गया। आपने उनके समर्थन में हिंदुस्तान में कहीं एक भी प्रदर्शन देखा? एक भी जगह पे लोग सड़क पे आए कि आपने हमारे एमपी को बाहर निकाल दिया? एक भी जगह। क्या इनको ये समझ में नहीं आया कि इनके साथ कोई नहीं है? इनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी इनके साथ नहीं है। इनके जिस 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 एरिया के एमपीज हैं वहाँ के लोग भी सड़क पे नहीं आए कि सरकार क्या कर रही है और वहाँ के मतलब कि Lok Sabha में और राज्यसभा में क्या हो रहा है।
हम्म।
इनके अपने लोग, इनके अपने कार्यकर्ता, इनके अपने वोटर इनके साथ नहीं है। ये बात तो इनको समझ में आ गई है। अब ये किसी तरह से अपनी, जिसे कहते हैं ना कि ये क्वेश्चन ऑफ सर्वाइवल था कि हम किसी तरह से यार अपनी अपनी कुर्सियाँ बचा लें। और ये इसलिए गठबंधन की बात कर रहे थे कि हर आदमी की एक्चुअली मंशा ये है कि हर आदमी को अपना पैर फैलाना है।
और मैंने एक पूरा डिटेल्ड विद कैलकुलेशन एनालिसिस किया था कि अगर ये लोग अपनी सीट बचाना चाहते हैं और सक्सेस रेट थी तीस परसेंट है, अगर मैं सक्सेस रेट की बात करूं तो इनको कुल मिला के हर सीट पे अपने कैंडिडेट खड़े करने होंगे। अपनी जो एग्जिस्टिंग सीट्स हैं उससे तीन गुना से पांच गुना कैंडिडेट खड़े करने होंगे। जब तीन से पांच गुना की आप बात करते हो तो सर एक दूसरे के ऊपर पैर रखना वाजिब बन जाता। तो ये आपस में कंफ्यूज्ड हैं, क्योंकि इनमें से कोई भी आदमी स्टेटस को नहीं चाहता, हर आदमी चाहता है मेरी पार्टी का बेस बने। kejriwal साहब कहते हैं कि मैं अलायंस करूंगा प्रोवाइडेड तुम मुझे सीटें दे दो। अलायंस में बार्टर होता है, लेकिन यहां वन वे सबकी उम्मीद है। सब कहते हैं मेरे से कुछ मत मांगो, बता दो दे कितना रहे हो। तो ऐसे कहीं नेगोशिएशन होते हैं सर कि मैं लेने ही लेने वाला हूं, देने वाला कुछ नहीं हूं, तो ऐसे कहीं बार्गेन होगा या ऐसे कहीं नेगोशिएशन होगा? नेगोशिएशन में गिव एंड टेक होता है। अब इसमें सब कह रहे हैं कि हम गिव तो कुछ नहीं करेंगे, टेक लेने के लिए हम आए।
<laughs>
नेगोशिएशन पॉसिबल ही नहीं है, इलॉजिकल है। इसीलिए सर पहले दिन से मैं बोल रहा हूं, आंकड़ों के साथ मैंने एनालिसिस किया है, मेरे चैनल पे बहुत डिटेल में ये इंडिया अलायंस के ऊपर एनालिसिस है। वहां मैंने साफ-साफ कहा है कि ये पॉसिबल ही नहीं है। और जैसे-जैसे इलेक्शन नजदीक आएगा वैसे-वैसे आप देखेंगे, अभी तो ये मनमुटाव है, फिर ये थोड़े समय बाद एक दूसरे पे गाली गलौज भी करेंगे। ये दिन दूर नहीं है, बहुत जल्दी आपको वो भी देखने को मिलेगा।
तो Modi जी का तो पांचों उंगली घी में और सिर कढ़ाई में।
नहीं sir, he is floating, he is on cloud nine जिसको हम बोल सकते हैं। उनको तो किस्मत वाले हैं सर Modi जी इस हिसाब से कि देखिए राम मंदिर का उद्घाटन उन्होंने किया, 370 उन्होंने हटा दिया, यूसीसी की पूरी प्लानिंग उन्होंने कर ली, और इतना अच्छा उनको विपक्ष मिला कि कोई बोल ही नहीं पा रहा कि करना क्या है।
<laughs>
अब ऐसा किस्मत किस की प्रधानमंत्री होगा सर? मैं तो ये कहूंगा कि भारत का जब इतिहास लिखा जाएगा तो भारत के सबसे ज्यादा भाग्यशाली मुख्यमंत्री, भारत के सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री कौन है, उसमें नाम आएगा श्रीमान नरेंद्र Modi.
पर आपको नहीं लगता है विजय जी के 2024 के नतीजे आने के बाद एक बड़ी बगावत होगी Congress में गांधी नेहरू परिवार के खिलाफ? क्योंकि जितनी जितने जितने कॉन्फिडेंस से राहुल गांधी मूर्खता करते जा रहे हैं,
सर
वो कब तक लोग बर्दाश्त करेंगे? क्योंकि गांधी नेहरू परिवार तो ये चा, चाहता है कि Congress में जितने लोग अब हैं वो सब लंगड़े लूले और गूँगे बने रहें, कुछ ना करें, बस जो मूर्ख राज हैं उनकी बातें सुनते रहें। लेकिन लगातार अगर कोई तीन चुनाव कंसिस्टेंटली जो है हरवाए और Congress में भूसा भरवा दे, पार्टी में भूसा भरवा दे, चवालीस, बावन, अगर थोड़ी सी और बढ़ा लें साठ सीटें अगर इनकी आती हैं, तो कब तक लोग जो हैं बर्दाश्त करेंगे?
सर लोगों को, लोग तो देखिए शिफ्ट हो जाएँगे। आप देखिएगा वोट परसेंटेज जब दूसरी पार्टियों का बढ़ता है और Congress का घटता है तो उससे मैसेज क्लियर हो जाता है कि लोग शिफ्ट हो रहे हैं। लोगों को फर्क नहीं पड़ता सर। हिंदुस्तान का वोटर बहुत समझदार है, इंटेलिजेंट है, उसको पता है कहाँ अपना वोट डालना है, तो वोटर की प्रॉब्लम नहीं है। जब आपने कहा कि आपस में पार्टियों में, खासकर Congress में झगड़े होंगे या मनमुटाव होगा, तोड़फोड़ होगी, मुझे नहीं लगता। उसके दो कारण हैं। Congress के जितने लीडर हैं उनको पता है कि गांधी परिवार के अलावा Congress के अंदर कोई बाइंडिंग फोर्स नहीं है। अगर आज आप गांधी परिवार को Congress से हटा देते हो तो Congress एक रीजनल पार्टी से भी खराब हालत में आ जाएगी, क्योंकि जितने भी इनके छत्रप हैं, आप ये समझ लीजिए कि कभी आपने ये देखा हो कि Congress का यूपी का जो लीडर है वो कौन है, मुझे तो नहीं पता। Congress का बिहार का लीडर कौन है, वहाँ का अध्यक्ष कौन है, मुझे नहीं पता। एमपी का कौन है, नहीं पता। कहने का मतलब ये है सर, और अगर आप एमपी में कहेंगे कि साहब मिस्टर एक्स वाई जेड है तो पता लगेगा नहीं उसके जो आसपास के चार लोग हैं दे डोंट लाइक हिम. तो ये लोग आपस में एक दूसरे को पसंद नहीं करते। ये Congress के साथ इसलिए जुड़े हुए हैं क्योंकि इनको अपने नाम के आगे पॉलिटिकल लीडर लिखवाना है, उससे इनका समाज में एक स्टेटस बनता है। कंट्रीब्यूशन जीरो है लेकिन एक समाज में स्टेटस बनता है। दूसरा ये होता है कि आप पुलिस में कहीं और जगह पे जाते हैं तो आप एक सम्मानीय राजनेता या राजनीतिज्ञ कहलाते हैं, चाहे कंट्रीब्यूशन या समझ जीरो हो उस मामले में। तो ये सब ओहदे हैं, ऑनरेरी पोजीशंस हैं। अब Congress महासचिव, अब आप समझिए सर, हिंदुस्तान में 700 जिले हैं। अब 700 Congress के महासचिव भी होंगे 700 जिलों में, तो उनका स्टेटस प्रॉब्लम है। 700 अध्यक्ष भी होंगे, उनका भी स्टेटस प्रॉब्लम है। इसी तरह से 700 और पद ट्रेजरर भी होगा, कोई और भी होगा। तो ऐसे ऐसे करीब 5000 10000 Congress के ऐसे पदाधिकारी होंगे जिनकी दुकान चल रही है ये कह के कि वो अपने विजिटिंग कार्ड पे लिखवा देंगे, मैं Congress का जिला अध्यक्ष, जिला महासचिव, जिला कोषाध्यक्ष। ये उनके समाज में स्टेटस सिंबल है।
तो वो खोना नहीं चाहेंगे, तो वो Congress को छोड़ के जाएँगे कहाँ? bjp का ऑलरेडी स्ट्रक्चर है, बाकियों का ऑलरेडी स्ट्रक्चर है, तो इनको छोड़ के कहीं जाना नहीं है। ये बैठे रहेंगे और इनका सामाजिक स्टेटस बनता है, हारे या जीते, इनको भी पता है कि मिलना कुछ नहीं। आप Congress के एमपी से बात कर लीजिए, आज भी वो कहते हैं हमारी प्रॉब्लम है हमारी लीडरशिप, इसीलिए हमको एज ए एमपीज बहुत मेहनत करनी पड़ती है अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को बचाने के लिए, क्योंकि हमारे पास लीडरशिप। जबकि bjp में उल्टा है, आपको सीट मिल गई, आपको कुछ नहीं करना, Modi के नाम पे आप जीत जाओगे, बहती हवा में आप भी मतलब उड़ के पहुँच जाओगे आगे। तो कहने का मतलब ये है कि अपोजिट है। तो मुझे नहीं लगता Congress में कोई बगावत होगी, ये सब लोग आराम से बैठे रहेंगे, इन सबके विजिटिंग कार्ड पक्के रहेंगे और राहुल गांधी के साथ मीडिया में फोटो खिंचवाना इधर उधर वो सब चलता रहे।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि 2029 में जब राहुल गांधी उनसठ साल के होंगे और 2034 में जब वो चौंसठ साल के होंगे तो भी भारतीय जनता पार्टी का ही कोई प्रधानमंत्री बनता जाएगा, ये लोग बनाते जाएँगे। क्योंकि राहुल गांधी अगर इनके नेता बने रहेंगे तो फिर तो यही होगा जो इस समय हम असम में देख रहे हैं या दूसरी जगहों पे देख रहे हैं। नॉन सीरियस टॉक्स, मूर्खतापूर्ण बातें और तालियाँ बजाने वाली चापलूसों की भीड़।
सर मुझे थोड़ा सा लगता है कि Congress में बदलाव आएगा। कारण दो हैं। एक तो सोनिया गांधी जी कब तक एक्टिव रहेंगी और Congress की लीडरशिप सोनिया गांधी को कब तक सुनेगी, पहली बात। बगैर सोनिया गांधी के फिजिकल प्रेजेंस के राहुल गांधी का भविष्य अस्तित्व क्या होगा, उनकी पार्टी पे पकड़ क्या होगी, मुझे नहीं पता। और हो सकता है कि Congress के सीनियर लीडर जब सोनिया जी, मान लीजिए भगवान उनको लंबी उम्र दे, लेकिन फितरत है दुनिया में सबको जाना होता है, जब मैं ये कहूँगा कि Congress आफ्टर सोनिया, वो स्थिति क्या होगी, अगर आप उस स्थिति को देखें तो मुझे लगता है कि उस समय जो Congress की कलेक्टिव लीडरशिप होगी वो चाहेगी कि राहुल गांधी जी अब कुर्सी ढंग से खाली करें, अब ये नाटक ना करें। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब को आप सामने लेके आए, उसकी जगह वो कोई ऐसा शायद लीडर ढूंढ लें जो सशक्त हो, सर्वमान्य हो, जो होना मुश्किल है वैसे Congress में, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग लीडरशिप है, जो राजीव गांधी, संजय गांधी का जो फ्रेंड सर्कल था, जो आज लीडरशिप रोल में है, जब तक ये नहीं हटेंगे तब तक Congress का सुधार नहीं होगा। तो एक्चुअली Congress को इस समय चाहिए एक मार्गदर्शक मंडल।
मतलब जितने भी bjp ने तो 75 साल और उसके ऊपर रखा था, मुझे लगता है अगर Congress को रिवाइव करना है तो 70 साल और उसके ऊपर या 65 साल और उसके ऊपर के जितने नेता हैं, उन सबको मार्गदर्शक मंडल में अगर Congress डाल देती है तो मुझे लगता है Congress अगले चुनाव तक थोड़ा बहुत रिवाइव कर जाएगी।
विजय जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका ओसीएन नेटवर्क के लिए इतना समय निकालने के लिए और कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के लिए। Thank you so much. नमस्कार।
नमस्कार सर, वंदे मातरम।
वंदे मातरम।